हेलो दोस्तो, वेलकम टू माई यूट्यूब चानल वंडर्स ओफ लाइफ दोस्तो, आप सभी का मेरे यूट्यूब चानल वंडर्स ओफ लाइफ में हादिक स्वागत है आज मैं आपके लिए लाई हूँ एक ऐसा टॉपिक जो आपके लिए बहुत फैदेमंद है तो चलिए जानते हैं दोस्तो, आज हम बात करेंगे लेमन यानिकी नीम्बू के बारे में नीम्बू एक ऐसा फल है जिसका हम दैनिक जीवन में नीमित उप्योग करते हैं और साथ ही इनके अनेक फायदे भी हैं भारत में बहुत परकार के नीम्बू पाये जाते हैं नीम्बू सालों बर असानी से मिलता रहता है घर की साफ सफाई में भी इसका बहुत उप्योग किया जाता है नीम्बू का उप्योग भोजन और सालेड में किया जाता है तो आईए जानते हैं नीम्बू के कुछ फाइदों के बारे में दोस्तों मूँ धोने के लिए नीम्बू का उपयोग करने से मूँ से दुरगंत नहीं आती है सैलेड में भी इसे डानने से सैलेड का स्वार ओड भी बढ़ जाता है और सैलेड जल्दी खराब नहीं होता है दोस्तों नीम्बू का नियम्मित उपयोग हमारे शरीर के रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाता है हर दिन सुबा गुनगुने पानी में नीम्बू का रस्प और शहद मिलाकर पीने से शरीर का वजन नियंतरित रहता है बालो में भी नीम्बू के प्रयोग से डैंडरफ से छुटकारा मिलता है नीम्बू का प्रयोग ऐसीडीटी से छुटकारा दिलाता है इसके उपयोग से दाटों की सफेदी बरकरा रहती है कपड़ों की साफ सफाई या फर्ष की सफाई निम्बू का उपयोग करने से दाग असानी से छोड़ जाते हैं दोस्तों निम्बू हमारे शरीर में विटामिन सी की कमी नहीं होने देता है और विटामिन सी हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी है निम्बू काट कर इसकी फांकों में नमक और काली मिज भर कर चूसने से गैस की समस्या में भी लाब होता है गरम पानी में निम्बू डाल कर गरम पानी को गुट-कुट करके पीने से हिचकी भी कम हो जाती है दोस्तो दो चम्मच मदू और दो चम्मच निम्बू का रस मिलाकर गरम पानी में पीने से पेट डर्ड कम हो जाता है निम्बू के उप्योग से पेट की समस्याएं हमसे दूर रहती हैं निम्बू गले की खरास में भी फायदेमंद होता है नीम्बू का नियमित उपियोग खून साफ करने में भी मदद करता है तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे टॉपिक्स जो आपके लिए बहुत फैदेमंद है जिने आप भी जुरूर अपनाए तो दोस्तों मैं उमीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो फैदेमंद लगी होगी मेरी वीडियो को लाइक, कामेट, एंट शेर करना ना भूलिये मेरी और वीडियोज देखने के लिए मेरे चानल Wonders of Life को सब्सक्राइब करना ना भूलिये तो दोस्तों फिर मिलेंगे एक और नहीं वीडियो के साथ Till then, take care and thanks for watching